नमस्कार दोस्तों सौगत है आपका आज हम यहाँ पर हमारे अनार के खेट में तो यहाँ पर यह पर वाली सारी ब्रांच जल जाएगी मतलब खरब हो जाएगी अगर नीचे से कीडा लगता है वो ब्रांश को खाते-खाते उपर आ जाएगा और पूरी ब्रांश जल जाएगी तो इसके बज़े से बहुत ज्यादा पेड़ खरब हो सकते हैं तो अभी हम इसका ही इलाज हाँ पे करने वाले हैं यहाँ पे हम कुछ दवा है और नीचे बहुत बढ़र है और जो लकड़ी है अब ब्रांश है उससे खरब कर रहा है और बूसा नीचे दाल रहा है तो इसके बज़े से पूरी ब्रांश offline होने वाले है तो अभी हम इसके अंदर हम यहाँ पर मेरिसंच छोड़ने वाले इंजक्शन की मददेत औरल ठीक हो रहा है तो आज भी हम इसे इसके अंदर छोडने वाले हैं चलिए हम अभी छोड़ते इसके अंदर आपको इंजिक्शन इसके अंदर छोड़ना होगा जो कि सर्फेद कलर का दूद जैसा दूआए आपको दिख रहे हैं वो आपको छोडने पड़ेगी आपको जब तक वो होल है वो भरने जाता तब तक आपको injection छोड़ते रहना है ताकि उस कीड़े तक वो दवाई पहुचे और कीड़ा अंदर ही मर जाता है फिर उसके बाद आपको इस तरह की प्रॉब्लम या इस तरह का भूसा नीचे नहीं दिखाए देगा इस तरह से आपको एक के बाद एक injection इसके अंदर छोड़ना पड़ेगा अभी देख सकता है लगता है यह भर गया है फिर भी हम और एक injection इसके अंदर छोड़ने वादे अभी भी यह भरा नहीं है अभी भर गया है आप देख सकते हैं तो इस तरह से आपको इंजेक्शन इसके अंदर छोड़ना है तो इससे पहले बहुत सारे पेड़ों कोई भी प्रॉब्लम हो चुकी थी हमने यह दावाई छोड़ने के बाद हमें कम होते हुए देखाए थी तो इस तरह से आप स्ट्रीम बोरर को कम कर सकते हैं आपके अनर के खेत में तो तो अभी हम आपको दिखाने वाले कि हम इसके लिए कौन सी दावाई यूज करते हैं तो यह है हमला 550 जो दावाई है हम एक लिटर पानी में थोड़ा सा 10 ml डाल सकते हैं और पानी दूज जैसा हो जाएगा इसके बाद आपको उसको इंजेक्शन में लेना है और अभी जैस दिन बाद इस तरह से बूसा निकला हो नहीं दिखेगा तो इस तरह से आप इस स्टीम बोरर का इलाज कर सकते हैं तो दोस्तों आपको एंगर अच्छी लगे हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक करें और यह वीडियो आपके दोस्तों तक और दूसरे किसानों तक जरूर पहुचा है Thank you